अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आपको वेलकम करता हूं MGT613 Production and Operation Management के लेक्चर नंबर 3 में। लेक्चर नंबर 3 का मेन टाइटल है कम्पिटिटिवनेस, स्ट्रेटजी एंड प्रोडक्टिविटी। इस लेक्चर के अंदर जो हाईलाइटेड नोट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। आज के लेक्चर में जो टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं उसमें नंबर 1 पे टॉपिक होगा meanings of competitiveness, strategy and productivity, how organisation compete against each other, competitiveness, how organization can gain competitive advantage, business gain competitive advantage by using market based strategies, business gain competitive adva-, advantage by using finance based strategies, business gain competitive advantage by using operation based strategies, common reason why organization fail। उसके बाद डिस्कस करेंगे mission, strategy and tactics, strategy को डिटेल में डिस्कस करेंगे, प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग को डिस्कस करेंगे और हम कुछ एग्जाम्पल भी देखेंगे स्ट्रेटजीज की। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। तो आइए आज के अपने इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। जी फ्रेंड, जैसा कि हम स्लाइड्स में देख चुके हैं, लेसन नंबर 3 का हमारा मेन टाइटल है कम्पिटिटिवनेस, स्ट्रेटजी एंड प्रोडक्टिविटी। पिछले लेक्चर के अंदर भी हम कम्पिटिटिव स्ट्रेटजी और प्रोडक्टिविटी के बारे में थोड़ी बहुत बात कर चुके हैं। इस लेक्चर के अंदर हम इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। कम्पिटिटिवनेस, स्ट्रेटजी और प्रोडक्टिविटी का थोड़ा सा ओवरव्यू हम ले लेते हैं यहाँ पे। Competitiveness refer to an aggressive willingness to compete, यानी कि कम्पिटिटिवनेस से मुराद ये होता है कि जब आप एग्रेसिवली किसी काम के पीछे लग जाएं या आप किसी काम की ठान लें कि वो काम आपने कंप्लीट करना है। इसकी हम एग्जांपल देखते हैं यहाँ पे कि in a race runner compete to win but they don't have to be aggressive to competitive. यानी कि क्या होता है कि अगर एक रेस आपने देखी हो, रेस में जो रनर होते हैं वो भाग रहे होते हैं। एक मिसाल ले लें कि अगर मैराथन है, मैराथन में क्या होता है कि 2 किलो तकरीबन 20, 30, 40, 50 किलोमीटर की मैराथन होती है। अब उसमें क्या होता है कि आपस में कम्पीट तो कर रहे होते हैं और एक अग्रेसिवली जीतना भी चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता, वो अपनी पावर को, अपनी रिसोर्सेज को बहुत तरीके से यूज़ करते हैं कि ताकि वो दूसरे रेसर्स के साथ कम्पिटिटिव रहें। अगर कोई रेसर, अगर आप उस रेस में हो और आप शुरू में सोचेंगे कि मैं सबसे आगे निकल जाऊं, तो हो सकता है शुरू के 3-4 किलोमीटर आप सबसे आगे हों, लेकिन उसके बाद आपका एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगा, बाकी सारी चीज़ें कम हो जाएंगी, तो आप आगे नहीं रह पाएंगे। तो कम्पिटिटिव रहना है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, हर रनर अपनी स्ट्रेटेजी लगाता है, कभी आप पीछे होते हैं, कभी आप आगे होते हैं। आपका एक लॉन्ग टर्म विजन होता है, लॉन्ग टर्म गोल होता है और आपको पता होता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और किस डायरेक्शन में जा रहा हूँ। आप प्रॉपर प्लानिंग के तहत जो है वो मूव कर रहे होते हैं। तो इसीलिए कम्पिटिटिवनेस के साथ स्ट्रेटेजी जो है यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाता है। Strategy is an elaborate and systematic plan of action with defined resources. Strategy से मुराद यह है कि एक सिस्टमेटिक प्लान ऑफ एक्शन होता है आपके पास और आपको पता होता है आपके रिसोर्सेज क्या हैं, उन रिसोर्सेज को देखते हुए आप जो है वो काम कर रहे होते हैं।
इसकी अगर एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर आप चेस खेल रहे हैं, एक मिसाल ले लें, तो चेस खेलते हुए आप जो अपनी पीसेस को मूव कर रहे होते हैं वो आप ये देखते हुए मूव कर रहे होते हैं कि सामने वाला क्या चाल चलने वाला है, उसकी चाल को जहन में रखते हुए आप जो है वो शतरंज की चालें चल रहे होते हैं। और दूसरा आपको पता होता है मेरे पास कितने पीसेस हैं, उस तरीके से जो है वो आप काम कर रहे होते हैं। प्रोडक्टिविटी की हम मिसाल ले लेते हैं। Productivity refer to the ratio of the quantity and quality of unit produce to the labour unit of time, simply ratio of the output to input. यानी कि प्रोडक्टिविटी जो है वो एक रेशो होती है क्वांटिटी और क्वालिटी के दरमियान। ये कितने यूनिट प्रोड्यूस हुए हैं, उनकी क्वांटिटी कितनी थी और क्वालिटी, क्वांटिटी और क्वालिटी का रेशो क्या था। उसके बाद देखते हैं कि लेबर यूनिट टाइम और सिंपली रेशो ऑफ आउटपुट या इनपुट से रेशो ले लेते हैं, या तो फिर कितनी लेबर इन्वॉल्व हुई और कितना टाइम लगा एक यूनिट को प्रोड्यूस करने में, उसके ऊपर हम जो है वो प्रोडक्टिविटी यहाँ पे देख रहे होते हैं। इसकी एग्जाम्पल को हम देखते हैं कि a chef making delicious dishes in short time is highly productive. यानी कि एक शेफ जो है वो डिलीशियस फूड डिशेस बना रहा है, यानी कि एक शेफ है वो बहुत जल्दी जल्दी बहुत अच्छी अच्छी डिशेस बना रहा है। अब इसमें देखें क्या है कि डिलीशियस का वर्ड है, यानी कि वो जो डिशेस बनाए वो अच्छी हों, क्वालिटी उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। ऐसा ना हो एक शेफ जो है वो चीज़ें तो बहुत जल्दी जल्दी बना रहा है। एक मिसाल ले लें कि एक तंदूरबान जो है वो रोटियाँ बना रहा है और वो बहुत जल्दी जल्दी रोटियाँ बना रहा है, लेकिन वो रोटियाँ जला रहा है, तो ऐसे जल्दी काम करने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्वान्टिटी विद क्वालिटी ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। Business since the beginning of time है कम्पीट अगेंस्ट ईच अदर, यानी कि जब से बिजनेस स्टार्ट हुआ है तो बिजनेस जो है वो आपस में एक दूसरे से कम्पीट ही कर रहे हैं। We can identify the following common and wide spread ways in which organisation can compete each other organisation. हम यहाँ पे इस लेक्चर के अंदर बहुत से वो अवामिल देखेंगे जिनकी बेसिस के ऊपर जो है बिजनेसेस आपस में कम्पीट कर रहे होते हैं। प्राइस की बात कर लेते हैं। In our day to day routine observation we often see that lower price would attract more customer provided the product और services fulfil the intent user. Lower price help an organisation to increase customer base. अब अगर हम यहाँ पे प्राइस की बात करें तो ये एक रूटीन ऑब्जर्वेशन है। आप इस चीज़ को आम, अगर आप मार्केट में जाएं, एक ठेले से भी अगर कोई चीज़ लेते हैं, आप किसी रेडी से कोई चीज़ लेते हैं, तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिसकी कीमत कम होगी आप उसी के पास लेंगे। हाँ, आप एक चीज़ देखेंगे कि हाँ यार थोड़ी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, सारी चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, लेकिन फिर भी जो ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा होता है वो कम प्राइस एक चीज़ होती है जिसको अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। सेकंड जो है वो क्वालिटी होती है, जिसकी क्वालिटी अच्छी होगी आप उसकी चीज़ लेंगे। अगर आपको थोड़े बहुत पैसे ज़्यादा भी देने पड़ गए तो आप जो है वो क्वालिटी चीज़ लेंगे। जैसे यहाँ पे हाई स्किलमैनशिप की बात हो रही है, अगर आपने जो है वो अपने एक छो, बिल्कुल छोटी सी हम मिसाल लेते हैं, अगर आपने अपने जूते सिलवाने हैं तो आप टेलर से अपने जूते नहीं सिलवाएंगे, या आपने अपने कपड़े सिलवाने हैं तो आप मोची से अपने कपड़े नहीं सिलवाएंगे। आप जिस बंदे के पास जो स्किल्स है उसी से वो काम कराएंगे, क्योंकि आपको पता है कि अगर मैं स्किलफुल आदमी को वो काम दूंगा तो क्वालिटी वाइज बेहतर वो काम मुझे मिलेगा, वरना उस काम का बेड़ा गर्क हो जाएगा। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के अंदर हम देख लेते हैं।
यानी कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट यही है कि प्राइस भी देखें, क्वालिटी भी देखें, स्किल्स भी देखें, वो सारी चीज़ें देखते हुए आप फैसला करें। तो दिस इज़, ये कहलाता है total quality management. Product differentiation की बेसिस पे भी बिजनेस कम्पीट कर रहे होते हैं। Refer to special feature that make the product और services look more suitable to other customer, like an automobile manufacturer decide to provide GPS system to selected customer as an additional price etcetera. यानी कि प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन की मुराद क्या होती है कि आपस में कम्पीट कर रहे होते हैं कि अब जैसे हमारे आप हम अगर मोबाइल फ़ोन की मिसाल लेते हैं तो आईफोन जो है वो सबसे ज़्यादा सेल हो रहा होता है, उसके कंपटीशन में आने की बहुत से मोबाइल जो हैं वो कोशिश करते हैं लेकिन उसको कम्पीट नहीं कर पाते। उसका मतलब मसला क्या है या उसमें क्या चीज़ होती है, एक तो क्वालिटी होती है और दूसरा क्या होता है कि उसमें जो है वो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, यानी कि हर प्रोडक्ट में वो कोई नई चीज़ लेकर आ रहे होते हैं, अपने कैमरे के अंदर, अपने डिस्प्ले के अंदर, अपनी फीचर्स के अंदर कोई नई से नई चीज़ वो ऐड कर रहे होते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी की बात कर लेते हैं। Flexibility is the ability to respond to change. It may refer to changes in target sale, product feature like adding GPS to automobile. जैसे ऊपर हमने बात की कि एक चीज़ क्या हो सकती है कि जो आप अगर कोई कार खरीदते हैं, एक कार जो है वो सिंपल सी कार है, उसके अंदर ना एयर बैग है और फीचर्स नहीं है, लेकिन एक कार के अंदर जो है वो आपको जीपीएस सिस्टम मिल रहा है। जीपीएस सिस्टम क्या होता है, ये नेविगेशन सिस्टम होता है, आप अगर ट्रेवल कर रहे हैं तो वो आपको गाइड कर रहा होता है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं तो फ्लेक्सिबल किसके लिए है, तो फ्लेक्सिबिलिटी आप होनी चाहिए। बिजनेस जो है वो फ्लेक्सिबल रहते हैं चेंजेस करने के लिए, चेंजेस को अडॉप्ट करने के लिए, कस्टमर बेस को बढ़ाने के लिए वो फ्लेक्सिबली काम कर रहे होते हैं। टाइम की बात कर लें कि प्रोडक्ट कब बुक होगा, कब कस्टमर को डिलीवर होगा, उसमें कोई मसला तो नहीं होगा, ये सारी चीज़ें। और टाइम जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मैटर प्ले करता है बिजनेसेस के कंपटीशन में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये मिड टर्म में आने के मैक्सिमम 110% चांसेस होते हैं, तो आप इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा, प्रिपेयर कर लीजिएगा। How organisation compete can each other. 5 पॉइंट है सिंपल से, और मैंने आपको इतना बता दिया कि आप अगर 5 नंबर का भी ये सवाल आएगा तो सिर्फ जो मैंने बताया अगर आपको इसी को ट्रांसलेट करके इंग्लिश में लिख देंगे तो आपको नंबर्स पूरे मिल जाएंगे इंशाल्लाह। अब उसके बाद हमने ऊपर बात की कंपिटिटिवनेस की, स्ट्रेटजी की, प्रोडक्टिविटी की, तो हम देख लेते हैं कंपिटिटिवनेस को सबसे पहले देख लेते हैं। Competitiveness is how effectively an organization meet the need and requirement of the customer related to other competitor organization that offers similar goods and services. Competitiveness की सिंपल सी मुराद ये है कि दो आप मिसाल ले लें कि दो गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनी है, ठीक है, वो आपस में किस तरीके से जो है वो अब वो सिमिलर गुड्स बना रहे हैं, वो भी गाड़ियाँ बना रहे हैं, वो भी गाड़ियाँ बना रहे हैं, ठीक है। अब वो अलग बात है कि अब वो क्या कर सकते हैं, वो फीचर्स ये दे सकते हैं कि भाई हम जो है वो उड़ने वाली गाड़ी बना देंगे, या हमारी गाड़ी फ्यूल एफिशिएंट होगी, हमारी गाड़ी में जैसे हमने मिसाल की जीपीएस सिस्टम होगा, और जैसे होंडाई की आजकल गाड़ियाँ आ रही हैं उनके अंदर जो है वो सिक्स सिक्स एयर बैग्स आ गए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं कि वो अपने प्रोडक्ट को किस तरीके से डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, फीचर्स ऐड कर रहे हैं, सारी चीज़ें दे रहे हैं, तो इस तरीके से जो है वो चल रहे होते हैं। जैसे इनकी मेन प्रायोरिटी क्या होती है कि कस्टमर की वांट क्या है, how can our business deliver the required value to the customer, हम किस तरीके से कस्टमर को वैल्यू दे सकते हैं, कस्टमर के।
किस तरीके से दिल जीत सकते हैं। जैसे कि आईफोन जो है, हमेशा लोग आईफोन की तरफ क्यों भागते हैं? आईफोन जो है हमेशा नया फीचर ऐड करता है, उसके ऊपर स्ट्रगल करता है, पूरी टीम है जिसके ऊपर उसके डिज़ाइन की, यूज़र एक्सपीरियंस की सारी चीज़ों के ऊपर काम कर रही होती है, नई से नई ऐप्स लेकर आ रही होती है, नया यूज़र इंटरफेस आता है, उसके बाद आपको सॉफ्टवेयर के अपडेट्स मिल रहे होते हैं कंटिन्यू। तो इसी तरीके से क्या है कि वो कम्पिटिटिव हैं। हालांकि आप मोबाइल फ़ोन्स की मार्केट देंगे तो बहुत ज़्यादा कम्पिटिटिव हैं। आप अगर नाम सोचना करें तो इतने मोबाइल मैन्युफैक्चरर हैं, आपको पाकिस्तान के अंदर ही इतने किस्म के मोबाइल मिल जाएंगे जिसमें मोटोरोला है, ओप्पो है, वीवो है, रियलमी है, शॉमी है, उसके बाद इन्फिनिक्स है, टेक्नो है, बहुत सारे मोबाइल्स हैं। तो आप इसमें देखेंगे, इसमें भी एक एप्पल जो है उसने मार्केट पे कब्जे किया हुआ है, कम्पिटिटिव है किस वजह से कि वो कस्टमर को जानता है कि कस्टमर क्या चाहता है, पूरी रिसर्च टीम बैठी हुई है वो उस चीज़ को देखती है और कस्टमर को किस तरीके से वैल्यू दे सकते हैं। तो इन दोनों पॉइंट के ऊपर वो बहुत ज़्यादा एफर्ट करते हैं, इस वजह से वो कम्पिटिटिव है मार्केट के अंदर। तो आज बात कर लेते हैं how organization can gain competitive advantage. Organization जो है वो कम्पिटिटिव एडवांटेज किस तरीके से गेन करते हैं। As a student of organization management, we can look into the value in term of three important functions of any organization to see how organization can gain competitive advantage. आप जो है वो स्टूडेंट है OM के, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट के, तो आप जो है वो कम्पिटिटिव एडवांटेज को पढ़ने से पहले कम्पिटिटिव एडवांटेज के अंदर तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को देखेंगे। सबसे पहले क्या है मार्केटिंग, फिर क्या है फाइनेंस, फिर क्या है ऑपरेशन। अब जो लोग बिजनेस बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के स्टूडेंट हैं तो वो मार्केटिंग पे पूरा एक चैप्टर पढ़ेंगे, फाइनेंस पे दो तीन चैप्टर पढ़ेंगे, ऑपरेशंस पे हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो डिटेल में देखेंगे। यहाँ पे सिर्फ इन्होंने ये बता दिया कि कौन कौन सा सेक्टर है वो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन लेती है, उनके लिए आपको ये स्टडी करना ज़रूरी है, ठीक है, ताकि जब आप ये स्टडी करके डिग्री करके निकलेंगे तो आप इस ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे, वहाँ वैल्यू ऐड कर सकते हैं, उनको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जो है वो आप गेन करवा सकते हैं। Business gain competitive advantage by using market based strategy, identify customer wants and needs. यानी कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जो है मार्केट बेस्ड रिसर्च पे किस तरीके से ले सकते हैं कि आप कस्टमर की वांट्स और नीड्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, प्राइसिंग को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, फिर उस हिसाब से आप अपनी एडवर्टाइजेशन और प्रमोशन के अंदर आप क्या करते हैं, कस्टमर की वांट और नीड्स को जो है वो हाईलाइट करते हैं। प्राइस जो है एडवर्टाइजिंग आप अपनी इस हिसाब से रखते हैं कि उस प्राइस को आप कम्पीट कर पाएँ जो मार्केट में चल रही है। Business gain competitive advantage by using finance based strategies, identify source of fund and application of fund के आप कहाँ से फंड कलेक्ट करेंगे, शेयर मार्केट से करेंगे, बैंक से लोन लेंगे या ऑनर एज आ ऑनर आप अपनी इक्विटी उसके अंदर डालेंगे। कैपिटल एंड फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट क्या होगी, फाइनेंशियल लेवरेजर का स्ट्रक्चर क्या होगा, यानी कि डेप्ट टू इक्विटी रेशो क्या होगा। डेप्ट का मुराद ये है कि आप कितना लोन वगैरह लेंगे और इक्विटी का मुराद है आप अपनी कितनी इन्वेस्टमेंट करेंगे, कैपिटल स्ट्रक्चर वगैरह क्या होगा। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको मैं यहाँ पे इतनी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, क्योंकि अगर आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स पढ़े हों जैसे M G T two zero one है, M G T triple one है, ये सारे आपने पढ़े होंगे पिछले सेमेस्टर के अंदर, क्योंकि ये कोर्स जो है वो तकरीबन सातवें आठवें सेमेस्टर के अंदर आ रहा है, तो पिछले सेमेस्टर में ये कोर्सेज आपने कवर कर लिए होंगे, ठीक है, तो वहाँ से आपको इन चीज़ों का पता होगा। उसके बाद कर लेते हैं business gain competitive advantage by using operator based strategies. अब यहाँ पे देखिए एक छोटा सा आपको मैसेज का साइन नजर आ रहा होगा, ये स्टिकी नोट्स कहलाते हैं।
मैंने क्या किया है कि ये बहुत ज़्यादा जो टर्म्स जो हैं वो इतनी ज़्यादा डिटेल में लिखी हुई हैं और बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट वर्ड्स हैं जो कि स्टूडेंट को समझने में मसला होता है। तो मैंने सिंपल वर्ड्स में नोट्स बना के इनको यहाँ पे लिख दिया है, जो मैं इस लेक्चर में डिस्कस भी कर लूँगा। और बाकी अगर ये नोट्स आपको चाहिए तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी मौजूद है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मौजूद है, फेसबुक पेज का लिंक मौजूद है। जो मेथड आपके लिए सूटेबल है कॉन्टैक्ट कर लें। मैं या मेरी टीम का कोई भी बंदा आपको ये नोट जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर देगा। बस आपसे हमें सपोर्ट चाहिए होती है कि वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आप वीडियो देख लेते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो उससे नुकसान ये होता है कि आने वाले जैसे क्विजेस की, assignment की, GDBs के हम सोल्यूशन डालते हैं वो आपको नहीं मिलते। आप अगर वो आप सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, वो आपको मिलेंगे, तो आपके assignment, GDBs, quizzes अच्छे हो जाएंगे। उससे क्या होगा, अगर आप लाइक आप लाइक करेंगे और कमेंट करेंगे, उससे क्या होगा कि यूट्यूब को लगेगा कि ये वीडियो इंगेजिंग है और अच्छी है, सही है। इसी वजह से कस्टमर वीडियो जो व्यूअर्स हैं वो इसको लाइक भी कर रहे हैं और इस पर कमेंट भी कर रहे हैं, तो वो ये और स्टूडेंट्स को जो है वो सर्च के अंदर ये रिजल्ट शो करेगा और ऊपर शो करेगा, और इससे हमारी वीडियोस को ज़्यादा व्यूज़ आएंगे और हम भी मोटिवेट होंगे कि मज़ीद आपके लिए वीडियोस बनाएं। तो आइए अपने टॉपिक की जानिब वापस आते हैं। बिजनेस कैन गेन, सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट एंड सर्विस डिज़ाइन होना चाहिए, यानी कि प्रोडक्ट का डिज़ाइन बहुत अच्छा होना चाहिए, कॉस्ट लीडरशिप होनी चाहिए, लोकेशन अच्छी होनी चाहिए, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, क्वालिटी रिस्पॉन्स अच्छा होना चाहिए कि आप जो है वो क्वालिटी के अगेंस्ट, क्वालिटी रिस्पॉन्स से मुराद ये है कि आपके अगर कस्टमर आइडेंटिफाई करता है मार्केट में, आप मिसाल ले लें कि आप एक मोबाइल फ़ोन बना के भेजते हैं, उसके अंदर बग आ जाता है, तो फिर क्या होता है कि आप उस बग की अपडेट भेजते हैं, ठीक है, कि मोबाइल हैंग हो रहा है तो उसके लिए आप सूटेबल करते हैं। इन्वेंट्री मैनेजमेंट एक बहुत अच्छा टास्क होता है कि सप्लाई चेन मैनेजमेंट अच्छा टास्क होता है, सर्विसेज जो है वो सारी चीज़ें जो हैं ये स्ट्रेटजीज़ का आपका हिस्सा होना चाहिए कि सर्विस कैसे प्रोवाइड करेंगे, सप्लाई चेन किस तरीके से मैनेजमेंट करेंगे, इन्वेंट्री को कैसे मैनेज करेंगे, कितने फ्लेक्सिबल होंगे, quality, quantity, location, cost and leadership, product and design, इन सारी चीज़ों को आपको जो है वो देखते हुए चलना है। और ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, बहुत ईजी है। सेल्फ एक्सप्लेनेटरी से मुराद ये होता है कि आप सिर्फ इसको पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा। बाकी मैंने आपको हेडिंग बताया कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो पहले ही क्लियर कर दिए हैं। अब उसके बाद है common reason why organisation fail. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ऑर्गेनाइजेशन जो है वो फेल क्यों हो जाती हैं। यहाँ पे देख लेते हैं कि common reason for organisation fail is short term profit focus, यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो फोकस कर रही होती है कि शॉर्ट टर्म उनको फ़ायदा हो जाए, ठीक है, वो लॉन्ग टर्म विजन का नहीं सोच रही होती हैं। इग्नोरिंग स्ट्रेंथ, उनकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं उन चीज़ों को वो जो है वो लेट गो कर रही होती हैं, उनको देख नहीं रही होती हैं। उसके बाद इग्नोरिंग कॉम्पिटिटिव एडवांस थ्रेट्स, यानी कि जो कॉम्पिटिटिव थ्रेट्स होते हैं उनको नहीं देखते, जैसे कि फेलिंग टू इनोवेट और adapt changes market condition, example Blockbuster, ignoring the shift of online streaming. अब इसमें क्या होता है, ब्लॉकबस्टर की मिसाल दे रहे हैं कि पहले क्या होता था, जब मूवीज़ वगैरह आती थी तो ब्लॉकबस्टर हिट हो जाती थी। ब्लॉकबस्टर से मुराद क्या है कि जो सिनेमास के अंदर होते हैं, सिनेमास की जो पूरी चेन होती है, सारी चीज़ होती है, उसको ब्लॉकबस्टर कहते हैं। कि ब्लॉकबस्टर के अंदर जो है वो ये मूवी हिट हो गई है, ये स्ट्रीमिंग हिट हो गई। अब उसके बाद क्या ऑनलाइन स्ट्रीमिंग आ गई, नेटफ्लिक्स आ गए, प्राइम वीडियो आ गए, सही है, अमेजोन प्राइम आ गया, ऐसे दूसरे फैक्टर आ गए। अब लोग ऑनलाइन देखना शुरू हो गए, तो इसको जो है एक थ्रेट मिल गया। जैसे यहाँ पे बता रहे हैं कि कोडेक जो पहले कैमरे आते थे जिसके अंदर नेगेटिव्स लगे हुए होते थे, वो उन्होंने डिजिटल फोटोग्राफी को नहीं लिया, आज क्या हो गया वो एलिमिनेट हो गया। जैसे नोकिया ने एंड्रॉइड को नहीं लिया तो आज नोकिया मार्केट से काफ़ी हद तक एलिमिनेट हो गया। तो इस सारी की चीज़ें जो हैं वो होती हैं। पुअर इंटरनल कम्युनिकेशन होता है, इन्वेस्टमेंट को निगलेक्ट कर रहे होते हैं, इंप्रूवमेंट नहीं कर रहे होते अपने फंक्शन के अंदर जो काम है उसी को लेके चल रहे होते हैं। इस वजह से जो है बड़े मसले मसाइल हो जाते हैं और ये कम्पीट नहीं कर पाते दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से। मिशन स्ट्रेटजी और टैक्टिक्स। मिशन क्या होता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जो है एक मिशन होता है। जैसे organisation over the year have mastered the art and technique developing a vision and mission statement which help them to come and functional strategies, practical tactics by which they can make judicial decision and attain distinctive competitiveness. यानी कि क्या होता है कि कंपनी जो है वो अपना मिशन बनाती है कि क्या करना चाहते हैं, उस मशीन को, उस मिशन को अचीव करने के लिए वो स्ट्रेटेजी बनाती है और उस स्ट्रेटेजी को यूज़ करते हुए मुख्तलिफ किस्म की टैक्टिक्स को अडॉप्ट करती है और अपने मिशन को जो है वो अचीव कर लेती है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है स्ट्रेटेजी को डिफाइन किया जा रहा है। Strategies are the plan for achieving organisation goal, यानी कि स्ट्रेटेजी सिंपल क्या होता है, एक प्लान होता है जिससे ऑर्गेनाइजेशन अपने गोल को किस तरीके से अचीव करना है ये एक प्लान बनाती है। Mission is the reason for existing of an organisation. Mission क्या होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट क्यों करती है। Mission statement answer the question what business are we in, यानी कि मिशन स्टेटमेंट ये बता रहा होता है कि कौन सा बिजनेस हम कर रहे हैं। जैसे एक मिसाल ले लें कि नोकिया का जो विजन आता था, जब आप मोबाइल नोकिया का मोबाइल ऑन करते थे तो दो हैंड जो है वो आपस में हाथ मिला रहा था, तो उसमें क्या होता है नोकिया कनेक्टिंग पीपल, यानी कि कनेक्टिंग पीपल जो था ये उनका मिशन था कि लोगों को कनेक्ट करें। Goals provided detail and scope of mission, tactics are the method and action taken to accomplish strategies. इसमें क्या होता है, टैक्टिक्स मुख्तलिफ किस्म के मेथड होते हैं जो एक्शन जो है वो ऑर्गेनाइजेशन ले रही होती हैं अपने टास्क वगैरह को अचीव करने के लिए। कौन से वो स्ट्रेटजी फॉर पाकिस्तानी ऑटोमोबाइल फैक्चर, यहाँ पे एक कार बनाने वाली कंपनियों की मिसाल दे रहे हैं। Strategies are the plan for achieving organisation goal. Strategies जो है वो प्लान होगी कि ऑर्गेनाइजेशन गोल किस तरीके से अचीव किए जाएंगे। मिशन स्टेटमेंट जो होगा कि सेफ व्हील्स प्रोवाइड की जाए लोगों को। टैक्टिक्स क्या होंगी कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के जो मेथड्स हैं उनको अकम्प्लिश किया जाए। उसके बाद है प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है कि आप किस तरीके से प्लान करें और उस बेसिस के ऊपर आप डिसीजन लें। Planning and decision making concept make use of setting a mission, goal, strategy and achieving the end result through the effective and practical tactics. यानी कि प्लान जितना अच्छा आप बनाएंगे उतने अच्छे आप डिसीजन ले पाएंगे, जितने अच्छे आप डिसीजन लेंगे उतने अच्छे तरीके से आप अपने बिजनेस को जो है वो प्रैक्टिकली चला पाएंगे। स्ट्रेटेजी की एग्जांपल यहाँ पे दी गई है, you are a business student at virtual university of Pakistan की, यानी कि आप और मैं अगर virtual university के अंदर एक बिजनेस स्टूडेंट है, you would like to have a career in business. आप इसलिए बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ रहे हैं कि आप बिजनेस के अंदर अपना एक कैरियर बनाना चाहते हैं, एक अच्छी जॉब हासिल करना चाहते हैं या एक अच्छा पैसा आप अच्छे कमाना चाहते हैं ताकि आप अपनी ज़िंदगी जो है वो कंफर्टेबली गुजार सकें। यहाँ पे जो है साइकिल दी हुई है कि मिशन होता है, फिर गोल्स होते हैं, फिर उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटजीज होती हैं, फिर फंक्शनल गोल्स होते हैं, फिर फाइनेंस स्ट्रेटजीज होती हैं, ऑपरेशनल स्ट्रेटजीज होती हैं और मार्केटिंग स्ट्रेटजीज। जैसे हमने ऊपर बात की थी कि फाइनेंस आपको पता होना चाहिए, ऑपरेशंस आपको पता होना चाहिए, मार्केटिंग आपको पता होना चाहिए, एंड then वो सारी टैक्टिक्स और ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स को फॉलो करते हुए आप जो है अच्छे तरीके से गुजार सकते हैं ज़िंदगी। अब यहाँ पे मिशन बता रहे हैं, एक इंसान की बात कर लेते हैं, जैसे आपकी मिसाल ले लेते हैं, आप जो मेरी वीडियो को सुन रहे हैं कि आप अपनी मिसाल ले लें, अगर मैं आपकी मिसाल लूँ तो आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है, मिशन क्या है कि एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं आप, आपका गोल क्या है, सक्सेसफुल करियर हो जाए, अच्छी इनकम हो जाए। अभी फ़िलहाल आपकी स्ट्रेटजी क्या है कि आप एक बिजनेस डिग्री अचीव कर लें वीयू से अच्छी सीजीपीए के साथ। टैक्टिक्स क्या होगी कि आपने बिजनेस फील्ड को अपना इंटरेस्ट है, हाई मार्केट वैल्यू है, इसलिए आपने सेलेक्ट किया है। तो ये ऑपरेशंस क्या है, आप किसी चीज़ को रजिस्टर ले रहे हैं, आप बाय बुक कर रहे हैं या ऑनलाइन लेक्चर ले रहे हैं, assignment बना के दे रहे हैं, कोर्सेज ले रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, और आप जब स्टडी करके कंप्लीट हो जाएंगे, ग्रेजुएट हो जाएंगे, फिर आप अप्लाई करेंगे और आपको जॉब मिल जाएगी। फिर आपकी ये सारी चीज़ें हो सकती हैं कि आप एक अच्छी ज़िंदगी जिएंगे, गोल आपके हो जाएंगे, स्ट्रेटजी। तो हर चीज़ में यही हो रहा होता है, आप एक मिशन सेट करते हैं, गोल बनाते हैं, उसकी स्ट्रेटजी देखते हैं, टैक्टिक्स होते हैं, फिर उसको ऑपरेट आप प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर रहे होते हैं। एग्जाम्पल ऑफ स्ट्रेटजीज यहाँ पर हैं, लो कॉस्ट होनी चाहिए, फ्लेक्सिबल ऑपरेशन होने चाहिए, हाई क्वालिटी सर्विस, ऊपर हम डिटेल में इसको डिस्कस कर चुके हैं। Special attributes ability that organisation competitive edge जो है वो कुछ स्पेशल एट्रीब्यूट्स होते हैं, उनमें क्या बोल रहे हैं कि प्राइस आप अच्छी रखें, क्वालिटी हो गई, टाइम हो गई, फ्लेक्सिबिलिटी हो गई, सर्विस हो गई, लोकेशन हो गई, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं, ये स्पेशल एट्रीब्यूट्स हैं। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन ने ये अच्छे कर लिए तो उसको एक कम्पिटिटिव एज हो जाता है अपने दूसरे जो कस्टमर्स वगैरह हैं या जो मार्केट के कंपटीटर दूसरे बिजनेसेस हैं उनके अगेंस्ट। तो गाइज ये था आज का लेक्चर, आई होप सो आपको समझ में आया होगा। हमारे लेक्चर्स आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं, इससे हम मोटिवेट होंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।